हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पे स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग थंबनेल में देख रहे हैं, RRB group D exam date को लेकर बड़ी खबर। एक बार फिर जो बोला बिल्कुल वही हुआ। और आप हमें यहाँ कटिंग में देख रहे हैं क्या लिखा हुआ है, RRB RRC railway group D भर्ती, रेलवे ग्रुप डी के आवेदन निरस्त करने के मामले में कैट ने जानकारी मांगी। जी हाँ फ्रेंड्स, इसी बात पे कुछ लोग विश्वास नहीं कर रहे थे, कह रहे थे कोई केस नहीं हुआ है, झूठा अफवाह फैला रहा है और कोई यूट्यूबर नहीं दिखा रहा है, अकेले बोल रहा है। तो फ्रेंड्स, ज़रूरी नहीं है कि हर एक न्यूज़ सब तक पहुँच जाए, ठीक है। ये कोई मतलब लॉजिक नहीं होता है कि अगर अदर कोई यूट्यूबर इस पर चर्चा नहीं करा तो मैं भी ना करूँ और मैं फेक फैला रहा हूँ। मैं शुरू से बोल रहा था इस पर कोर्ट केस हुआ है और मैं आपको बताया था कि इससे पहले दो जून को हियरिंग हुआ था, फिर पंद्रह जून को हियरिंग हुआ है। और मैं इसी कारण से लगातार चिल्लाते आ रहा हूँ कि अभी क्या है कि अभी इसका एग्ज़ाम डेट मैं आपसे नहीं बता पाऊँगा, बहुत मुश्किल है इसमें अभी, क्योंकि अभी नोटिफिकेशन लिंक अभी मिल सकता है कोर्ट की तरफ से। और मैं ये भी बोला था अभी आप लोग को इसलिए विश्वास नहीं हो पा रहा है क्योंकि न्यूज़पेपर में नहीं आ रहा है, और न्यूज़पेपर में तभी आता है, न्यूज़ में तभी आता है कोई भी न्यूज़ जब उसमें कुछ एक्स्ट्रा कुछ काम हुआ हो। जैसे कि यहाँ इस बार कुछ एक्स्ट्रा बोला गया है कोर्ट की तरफ से, इसलिए न्यूज़ में आया है और इससे पहले न्यूज़ में नहीं आ रहा था, जबकि ये कोर्ट केस लगभग दो साल होने को है इसको, और अभी तक न्यूज़ में नहीं आया था, इसलिए आप लोग शायद विश्वास नहीं कर रहे थे। लेकिन फिर भी कुछ लोगों का काम होता है निगेटिव कमेंट करना, तो उसमें मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा। और ये न्यूज़ में थोड़ा सा मुझे लेट हो रहा है फ्रेंड्स, क्योंकि रात का ही न्यूज़ है, लेकिन रात में कुछ मुझे मसालेदार न्यूज़ मिल गया, वही फेक न्यूज़ वाला जिन्होंने ऑडियो वायरल किया था, ठीक है। तो फिर उनका ही नोटिस हमको मिल गया कि एग्जाम अट्ठाईस उनतीस तीस को एन टी पी सी होने जा रहा है, इस वजह से मैंने उसके आगे ये न्यूज़ नहीं दे पाया, तो मैं सोचा सुबह में दे देता हूँ, ठीक है। और वही शायद अब बोल रहे हैं कि ये नोटिस फेक है, जिन्होंने ऑडियो को वायरल किया उन्होंने ही अब नोटिस को फेक बता रहा। तो सोच लीजिए अब क्या चल रहा है। अपने ऑडियो को अभी तक फेक नहीं बोले वो, लेकिन नोटिस को फेक बोल रहे हैं। अरे भाई फैला तो आप ही रहे सब कुछ, पहले ऑडियो वायरल किए, फिर नोटिस वायरल किए, और फिर नोटिस को खुद फेक बोल रहे हैं। एक बार ये भी बोल दीजिए कि हाँ ऑडियो फेक है, ऑडियो मैंने ही रिकॉर्ड किया, ये किया, वो किया, नहीं बोले, कोई मतलब नहीं, चलो ठीक है। लेकिन हम ये न्यूज़ की बात करते हैं, इसका क्या मतलब निकलता है, इसके बाद एग्जाम डेट कब पड़ सकता है, क्या हो सकता है, पूरे एनालिसिस के साथ बात करेंगे, ठीक है। तो ये देखिए पहले क्या लिखा है, RRB RRC railway group D भर्ती, रेलवे ग्रुप डी के आवेदन निरस्त करने के मामले में कैट ने जानकारी मांगी। मैं आपसे पहले ही बोला था कि कैट इलाहाबाद में केस है, तो बहुत से लोग विश्वास नहीं कर रहे थे, कुछ लोग बोल रहे हैं हाई कोर्ट में अगर है तो ये वो। तो फ्रेंड्स हाई कोर्ट में क्या होता है ना कि बहुत जल्दी हियरिंग नहीं होता, बहुत लंबा डेट मिलता है, लेकिन फाइनल भी हो जाता है दो तीन डेट में। और यहाँ पे कैट में क्या होता है ना, पर डेट पे डेट मिलते जाएगा, डेट पे डेट मिलते जाएगा, पर जल्दी फाइनल नहीं होता है। मैं आपसे शुरू से बात कह रहा हूँ, कैट में बहुत लफड़ा होता है, आपको डेट तो लगातार मिलेंगे पर जल्दी वहाँ काम नहीं होते। कभी इनका एडवोकेट गायब, कभी उनका एडवोकेट गायब, कभी जज ही गायब, ये चलता रहता है कैट में, क्योंकि मैंने खुद फेस किया, मैं आपको बता चुका हूँ कई बार ये बात। तो कैट का ये लॉजिक होता है। देखिए ये कल रात का दस बज के बारह मिनट का है न्यूज़, लगभग दस बजे से पहले मैं वो डाल दिया था नोटिस वाला न्यूज़, तो मैं सोचा अब ज़्यादा रात हो गया, कोई न्यूज़ देने का मतलब नहीं है, ठीक। इस पर हम डिटेल में देखते हैं क्या लिखा हुआ है।
तो RRB RRC रेलवे group D भर्ती, केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण कैट ने रेलवे में ग्रुप डी की भर्ती में अभ्यर्थियों के आवेदन निरस्त करने को लेकर दाखिल मामले में रेलवे भर्ती बोर्ड से रिक्रूटमेंट एप्लीकेशन के सॉफ्टवेयर की कार्यशैली की विस्तृत जानकारी मांगी है। कैट ने यह आदेश राकेश कुमार यादव व अन्य की याचिका पर अधिवक्ता सिद्धार्थ मिश्र को सुनकर दिया। तो मैंने आपसे बोला ही था कि याचिकाकर्ता कौन कौन है, राकेश कुमार यादव व अन्य है, ठीक है। और उनके अधिवक्ता कौन है, अभी प्रेजेंट में सिद्धार्थ मिश्र है। स्टार्टिंग में कोई यादव करके थे, ठीक है, अभी सिद्धार्थ मिश्र अधिवक्ता है। तो यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। अब आगे क्या है, मामले के तथ्यों के अनुसार रेलवे भर्ती सेल ने, यानी कि आरआरसी की बात हो रहा है, ग्रुप डी के एक दशमलव तीन लाख पदों की भर्ती निकाली, जिसके लाखों अभ्यर्थियों ने आवेदन किया, ठीक है। न्यूज़ वाले भी कंफ्यूज रहते हैं कि आरआरबी लिखे आरआरसी लिखे, इसलिए हेडिंग में आरआरबी आरआरसी दोनों लिख दिया, यहाँ पे रेलवे भर्ती सेल लिखा है, ठीक है। सही बात है, वैसे वैकेंसी आरआरसी का ही है, रेलवे भर्ती सेल का ये बोर्ड का नहीं है, बस रिटर्न एग्जाम आपका बोर्ड कराएगा और नोटिफिकेशन आपका बोर्ड निकाल दिया है, बाकी उसका कोई मतलब नहीं है, ठीक है। आवेदन किया, बाद में रेलवे भर्ती सेल ने कई अभ्यर्थियों का आवेदन यह कहते हुए निरस्त कर दिया कि आवेदन में सही ढंग से फोटो और हस्ताक्षर नहीं है। इस मामले पे भी कुछ लोगों ने कमेंट किया था कि इस मामले की इसके लिए केस क्यों किया जा रहा है, इसमें रेलवे की क्या गलती है कि फॉर्म भरते वक्त ध्यान देना चाहिए। कुछ लोगों ने केवल एक ही लोग बार बार निगेटिव कमेंट करते हैं, वो हमको लगता है ना शायद मेरे कोई पर्सनली जान पहचान के हैं और किसी अदर नाम से मुझे जान जो उसके मतलब गलत दिखाने के लिए हमेशा निगेटिव कमेंट करते हैं, हमेशा गाली देने रहते, देते रहते हैं। मैं नाम नहीं बताऊंगा, आपको नाम मालूम होगा, उस नाम कमेंट आपको हमेशा देखने मिल जाएगा। मैं कितना भी अच्छा बात बोल दूँ उसमें नीचे कुछ निगेटिव ही मिलता है, कुछ गाली ही मिलता है तो मिलता है उस नाम से, ठीक है। तो मुझे उसका कोई मतलब नहीं है, हो सकता है उनसे उनको मुझसे पर्सनली कोई प्रॉब्लम हो। तो वो ये कह के मतलब बोलने लगे कि जैसे कि क्या है कि अगर रिजेक्ट हो रहा है तो कैंडिडेट्स गलती है, फॉर्म देखते वक्त सही से भरना चाहिए। तो मैंने ये भी बोला था कि फॉर्म वही फॉर्म जब एनटीपीसी में भरा गया, वही फोटो सिग्नेचर लगाया, तो उसमें कैंडिडेट्स कहाँ गलती हो गई, तो एनटीपीसी में भी तो वापस होना चाहिए। तो उन्होंने क्या बोला कि रिजेक्ट होता है तो कोई ऑर्गेनाइजेशन मौका नहीं देता है। तो फ्रेंड्स मैं बता दूं कहीं भी रिजेक्ट होता ही नहीं, और अगर जहाँ रिजेक्ट होता है मौका जरूर मिलता है, चाहे किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का बात करें, किसी भी डिपार्टमेंट आप बात कर ले। वैसे मैक्सिमम क्या होता है, कहीं भी किसी का फॉर्म जल्दी रिजेक्ट नहीं होता है, सबका एक्सेप्ट कर लिया जाता है। और जहाँ भी रिजेक्ट होता है एक स्टेटस डाल दिया जाता है, एक लिस्ट डाल देते हैं कि इतने लोगों का रिजेक्ट हुआ है, इनको फिर से मौका देते हैं, बिना कहे हुआ मौका मिल जाता है। बट रेलवे को क्या है, बार बार मजबूर करना पड़ रहा है, कैंडिडेट्स बार बार रेलवे को मजबूर करता है और रेलवे सुन रहा है, ठीक है, रेलवे डायरेक्टली कुछ कर नहीं रहा है। तो आप लोग का ये लॉजिक गलत है कि कहीं भी रिजेक्ट होता है तो मौका नहीं मिलता, मौका हर जगह मिलता है। सिंपल सी बात, रिजेक्ट जल्दी होता ही नहीं है, ठीक है। क्योंकि ऑनलाइन में ऐसा होता है ना, जब तक आप सही डेटा फिल करेंगे तो आगे बढ़ेगा नहीं। फोटो वाला ऑप्शन आप छोड़ नहीं सकते, सिग्नेचर वाला ऑप्शन आप छोड़ नहीं सकते, अपने आप जब सब कुछ ले लेगा तभी आगे बढ़ेगा। तो इसलिए ऑनलाइन बहुत ज़्यादा मिस्टेक होने के चांसेस नहीं रहते हैं। बट रेलवे है, पता नहीं क्या कर रहा है, और आप लोग अगर निगेटिव कमेंट कर रहे हैं तो ये आपका प्रॉब्लम है, फिर कह रहा हूँ, ठीक है, मुझे उससे मतलब नहीं है। तो यहाँ पे कैंडिडेट्स की कोई गलती नहीं थी, ठीक है। और जिस बंदे का मैं नाम ले रहा हूँ वही बंदा बोल रहा था कि अगर रिजेक्ट हो गया है तो रेलवे उनके लिए, उन, रेलवे को उनके लिए रुकना नहीं चाहिए, एग्जाम कराना चाहिए, ठीक है, क्योंकि उनके चलते बाकी एग्जाम ऑलरेडी दो साल का देरी हो चुका है। तो फ्रेंड्स आप सेल्फिश हो सकते हैं, हम सेल्फिश नहीं हो सकते हैं, ठीक है, और आप जैसे और लोग सेल्फिश नहीं हो सकते हैं। यहाँ जब कैंडिडेट्स की गलती नहीं है तो उन्हें क्यों एग्जाम से बाहर किया जा रहा है? क्या आपको कंपटीशन से डर लग रहा है कि वो लोग अंदर आ जाएंगे? तो आपको नहीं डरना चाहिए। अगर आपके अंदर डर है तो चाहे आप दस लोग के बीच में एग्जाम देने बैठ रहे हैं या फिर दस करोड़ लोग के बीच में बैठ रहे हैं, आप कभी सिलेक्शन नहीं पा पाएंगे, आपको अपने सीट से मतलब होना चाहिए और अपने ऊपर कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि आप ये एग्ज़ाम क्लियर कर पाएंगे और आपको ईमानदारी से काम करना चाहिए। अगर आप देख रहे हैं कि जब उनका कैंडिडेट की गलती नहीं है, उनका फॉर्म रिजेक्ट हो गया बिना किसी गलती का, तो उन्हें मौका जरूर मिलना चाहिए, भले ही आपका फॉर्म एक्सेप्ट हो गया या फिर ना हुआ हो, ठीक है। कुछ लोग इस बात में सपोर्ट भी करते हैं कि मेरा फॉर्म एक्सेप्ट हो गया फिर भी मैं सपोर्ट कर रहा हूँ, उनको भी मौका मिलना चाहिए, ठीक है। तो हर जगह कुछ लोग अच्छे होते हैं, कुछ लोग बुरे होते हैं, इसमें बहुत ज़्यादा कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। आगे देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। अभ्यर्थियों ने रेलवे सेल में शिकायत की तो चौवालीस हज़ार अभ्यर्थियों के आवेदन सॉफ्टवेयर में गड़बड़ी बताकर पुनः स्वीकार कर लिए गए। याचियों का कहना है कि एक ही फोटो रेलवे ग्रुप डी की भर्ती में निरस्त है, जबकि RRB NTPC में सही है। अब बताइए इसमें कैंडिडेट्स कैसे कहाँ से गलती है, जब वही सब कुछ एक्सेप्ट हो जा रहा है फोटो सिग्नेचर, तो वहाँ क्यों नहीं हो रहा है, ठीक है। तो यही चीज़ है। तो जब शिकायत लोग किए थे चौवालीस हज़ार लोगों का एक्सेप्ट कर लिया गया था और शायद डेढ़ लाख का शायद कुछ दिक्कत हुआ था, नहीं डेढ़ लाख नहीं शायद साढ़े चार लाख थे, तो चौवालीस हज़ार केवल एक्सेप्ट हुआ था। ये दिखाया है कि एक लाख तीन हज़ार पदों भर्ती हुई है, ठीक है। यहाँ पे तो लिख दिया एक लाख तीस हज़ार, बट एक लाख तीस हज़ार नहीं है क्योंकि एक दशमलव तीन लाख लिखा है, तो इसका मतलब एक लाख तीस हज़ार हो जाएगा, लेकिन आपको मालूम है वो एक लाख तीन हज़ार चार हज़ार समथिंग है। तो यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक है, मैं कहता हूँ न्यूज़ वाले सही नहीं दे पाते पूरा न्यूज़, कुछ भी लिख देते हैं, तो इन पर हम पूरा नहीं विश्वास कर, कर सकते हैं। लेकिन जो न्यूज़ है ये सही है बिल्कुल, मैंने पहले बताया था आपको कि हाँ कैट में केस चल रहा है, ठीक है। तो आप लोग एक्सपेक्टेड डेट बार एग्जाम का पूछ रहे हैं तो मैं इसलिए नहीं बता पा रहा हूँ क्योंकि अभी कोर्ट केस भी चल रहा है, अभी कोविड का भी सिचुएशन सही नहीं है, थर्ड वेव कभी भी आ सकता है। तो इसके अकॉर्डिंग ये कहा जा सकता है सितंबर से पहले एग्जाम नहीं हो पाएगा, जैसा कि मैं शुरू से आपसे कह रहा हूँ, ठीक है। सितंबर में हो सकता है, अक्टूबर भी जा सकता है, बट सितंबर मिनिमम मान के चल सकते हैं। और अगर ये लोग जल्दबाजी में अगस्त में स्टार्ट करा देते हैं और कोर्ट केस अगर कंप्लीट हो जाता है तो भी इतना जल्दी एग्जाम कंप्लीट नहीं होने वाला। और मुझे नहीं लगता कोर्ट केस इतना जल्दी खत्म होने वाला है, क्योंकि जब जवाब मांगा गया है तो अभी जवाब देने में इनको एक महीने लग जाएंगे। आप जानते हैं नॉर्मली क्या होता है, जवाब के लिए दो हफ्ते चार हफ्ते का समय दिया जाता है, ठीक है। और कभी कभी समय पर जवाब मिल भी नहीं पाता है कोर्ट को, इस वजह से देरी हो जाती है। यानी कि कोर्ट केस काफ़ी लंबा चलने वाला भी, कम से कम दो तीन महीने मान के चलिए चल ही जाएगा। फिर उसके बाद ही एग्जाम के बारे में हम कुछ सोच सकते हैं, नोटिफिकेशन लिंक वगैरह मिलना मिलना है अगर कैंडिडेट्स केस जीत जाते हैं तो, और जीतना भी चाहिए क्योंकि इनकी गलती नहीं है यहाँ पे, ठीक है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करता हूँ आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। तो अभी के लिए बस इतना ही। Thank you, जय हिंद, जय भारत।